यदि आप है fresher और बनाना चाहते हैं Cover Letter पर आपको पता नहीं है कि यार मुझे कितने paragraph रखने चाहिए और उस paragraph में मैं ऐसा क्या लिखूं, because मैं तो एक fresher हूँ, मेरे पास एक्सपीरियंस नहीं है बताने को कि मैं वहाँ पे कुछ लिख सकूँ, तो वो सब में क्या-क्या करना है, उसके अलग-अलग templates कैसे तुम ले सकते हो, ये सब कुछ आज हम देखेंगे इस वीडियो में। अगर जी आप और हम पहली बार मिल रहे हैं तो मेरा नाम है shoyab Patel, पेशे से मैं एक रिक्रूटमेंट कंसल्टेंट हूँ। सो मेरा काम ही यही है कि मैं लोगों को जॉब पे लगाता हूँ एंड because of that, uh, मैंने बहुत सारे लोगों के अलग-अलग रेज्यूमेज देखे हैं, अलग-अलग कवर लेटर्स देखे हैं। तो वो सब में मुझे जो सब में ईजी फॉर्मेट लगता है आज मैं आपको वो बताऊंगा, ताकि आप उसको अच्छे से देख पाएँ, अपने तरीके से उसको ढालने पाएँ और उसके बाद में आपका Cover Letter बनाने पाएँ। अगर इसके बाद भी कोई आपको प्रॉब्लम होगी तो आप मेरे को नीचे कमेंट में पिंग कर दीजिएगा, मैं आपको वहां पे हेल्प कर पाऊंगा। और जी आप नए हैं तो प्लीज़ इस channel को कर दीजिए सब्सक्राइब, और अगर वीडियो पसंद आए तो यार लाइक कर देना ताकि मेरे को पता चले मेरी मेहनत आप तक पहुंची। चलिए जी शुरू करते हैं। जब कभी भी आप Cover Letter बना रहे हो तो आपको ये तीन चीज़ें याद रखनी है जो कि बड़ी सिंपल है और यही चीज़ें Cover Letter में होनी चाहिए, जो कि पहला है who you are, उसके बाद में जी दूसरी चीज़ है how you can benefit your employer, यानी कि आप क्यों फिट है इस जॉब के लिए, और तीसरी चीज़ है call to action. तो ये तीनों चीज़ें अगर आप रख लेंगे तो आपका जी जो Cover Letter है वो सक्सेसफुल होगा मेरी नज़र में एटलीस्ट, ठीक है। तो अगर ये तीनों चीज़ें अब कैसे करनी है, क्या करनी है, वो सब चीज़ें हैंड होल्डिंग करके सिखाता हूँ, आराम से देखते रहिए, कुछ नहीं समझता है प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा। अब जी शुरुआत करते हैं। सो, जब, अ, फर्स्ट जो चीज़ होती है जो हम लेट्स से Cover Letter के टॉप पे लिखते हैं, उसमें आप आपका नाम लिख सकते हो। उसके बाद में आपका लेट्स से आप जहाँ कहीं भी रहते हो, फॉर एग्जांपल मुंबई, फिर उसके बाद में आप प्लीज़ अगर मुंबई में आप दादर साइड में रहते हो तो वहाँ लिख दीजिए, ठीक है, या तो मुंबई में आप खाली सिर्फ मुंबई मत लिखो, फॉर एग्जांपल जहाँ भी रहते हैं आप उसका भी आप लोकेशन का नाम लिख दीजिए। फिर उसके बाद में जी आपका ईमेल आईडी लिख दीजिए और उसके बाद में आपका नंबर लिख दीजिए। अब ये होने के बाद में आप नी-, थोड़ा सा नीचे आएंगे और वहाँ पर अगर आपको पता है कि आप किसको लिख रहे हो आपका Cover Letter, बेसिकली आपका कोई भी जो हायरिंग मैनेजर जो हायर कर रहा होगा, कंपनी का HR होगा, तो आप उसका नाम लिख सकते हैं। अगर आपको नाम नहीं पता so hiring manager, recruitment manager लिख सकते हैं। और उसके बाद में उस कंपनी का नाम नीचे लिखिएगा और उसके बाद में फिर शुरू कीजिएगा। इतना करने के बाद में आप और हम स्टार्ट करेंगे जी पहला paragraph लिखना। अकॉर्डिंग टू मी अगर तीन paragraph आप लिखने पाओगे काफ़ी है। अब जी सब में मेन और इम्पॉर्टेंट बात पूरे वीडियो की, आप ना यार ये समझो कि आप ना fresher हो, करेक्ट, बट आपने क्या बताना है कि क्यों आप फिट हैं इस जॉब के लिए। तो उसमें क्या है ना, बिकॉज आप fresher हैं तो ऑफकोर्स आपके पास में बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं होगा, बट शायद आपने कहीं पर कुछ प्रोजेक्ट किया होगा, ठीक है, शायद आपने कहीं पर कुछ इंटर्नशिप की होगी दो तीन महीने की, या तो अगर आपने लेट्स से कुछ भी नहीं करा है, आप किसी कल्चरल टीम के पार्ट रहे होंगे अपने कॉलेज में, आपने फेस्ट ऑर्गेनाइज किए होंगे या कुछ भी किया होगा, तो उसकी चीज़ को याद रखते हुए वो अपने एबिलिटीज़ में आपको मेंशन करना बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। I hope you get that. अब जी, अ, जो शुरुआत करते हैं, लेट्स से अगर आप जो पहला paragraph लिखोगे तो वो कैसा लिखोगे मैं आपको वो बता देता हूँ। पहले paragraph में आप बेसिकली मेंशन करोगे that you are interested for this job, फिर उसके बाद में हु यू आर, आपका लेट्स से क्वालिफिकेशन अगर आपने बता दिया, फिर उसके बाद में आपने बता दिया कि where you found this job and what is the job title. तो ये सारी चीज़ें आपने पहले paragraph में बतानी है। सो, पहला paragraph ज़्यादा हार्ड नहीं होगा। वो कैसे होगा, कुछ इस तरीके का होगा। आप यहाँ पे देखो, लिखा है Hi Shoaib, I'm writing to you to express my interest in the digital marketing executive position you have open on your company's website with the job ID 961. I am certified digital marketer, bachelor in computer applications, and I'm confident that my experience and skill set would be a great match for this position. अब पहले paragraph में ज़्यादा हमने कुछ मेंशन नहीं किया, खाली बस अपने बारे में इंट्रो दिया है कि बेसिकली लेट्स से क्वालिफिकेशन बता दी और थोड़ा सा ये बता दिया कि, अ, मुझे आपके ये जॉब ओपनिंग थी कहाँ से मिली है और ये सारी चीज़ें। सो आई होप आपको ये पता चल गया होगा कि मैंने इसके पहले आपको बताया थे कि क्या-क्या लिखना होता है और उसको एग्जैक्ट पोजीशन में आप कैसे लिखोगे। I hope you get that. अब जी जो मेन चीज़ है वो है जी सेकंड paragraph में। अब मैंने आपको इसके पहले एग्जाम्पल दिया हुआ था कि आपने जी जो सेकंड paragraph है ना ये इंपॉर्टेंट होता है। इसी paragraph में आप ये बता सकते हो कि आप क्यों एक एसेट हो कि अगर ये कंपनी आपको लेगी तो वो फ़ायदे में रहेगी। तो आपने ये कैसे बताना है जी, आपने जैसे मैंने इसके पहले आपको बताया हुआ था, अगर आपने कोई इंटर्नशिप करी हो, अगर आपने कोई प्रोजेक्ट किया हो, अगर आपने कोई फेस्ट ऑर्गेनाइज किया हो या कल्चरल टीम के पार्ट रहे होंगे या आपने कुछ भी करा होगा, तो आपके पास ना कुछ क्वालिटीज़ आती हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल के लिए आपने कहीं पर भी कुछ काम किया, आपके अंदर लेट्स से आपको पता है टीम के अंदर कैसे काम किया जाता है, करेक्ट, डेडलाइन को कैसे मीट किया जाता है, आप हार्ड वर्किंग हो, जो भी आपकी क्वालिटीज़ है आप वो क्वालिटीज़ उस जॉब प्रोफाइल से मैच करने का ट्राई करें और उसके बाद में खुद को प्रेजेंट करें। अब जैसे मैंने इस एग्जाम्पल में देखिए इसको कैसे मर्ज किया हुआ है। I have a strong knowledge of digital marketing principles backed by experience I have gained in the last 3 months in my previous internship. I helped the digital marketing team of a marketing consulting firm with over 60 lakh in revenue. I not only met my expectations but exceeded them by increasing cash flow by 7 lakh. I helped achieve this by getting new clients and negotiating better contracts. There is more depth on my experience and skills in my resume, which I would appreciate you looking over.
तो इसमें क्या हुआ जी, इसमें बेसिकली इन्होंने उस सारी चीज़ों को एक्सप्लेन करा कि कैसे इन्होंने पिछले तीन महीने में एक कंपनी में ज्वाइन किया हुआ था, उसमें उन्होंने कैसे कैसे काम किया, और जब उन्होंने काम किया तो उन्होंने और भी क्लाइंट लोग को लाया, उसमें और अच्छे निगोशिएट करे कॉन्ट्रैक्ट्स को, जिसमें उन्होंने और भी उनका जो रेवेन्यू था उसको बढ़ाया। And that's why he is a proper fit for this job, he is an asset for this company, अगर वो उनको लेंगे तो। तो ये सारी चीज़ें आपको ढूंढनी पड़ेंगी। तो जैसे मैंने ये बताया कि आप, आप प्लीज़ आपका प्रोजेक्ट के बारे में इसमें बता सकते हैं। अगर आप fresher हैं तो प्लीज़ आपकी जो भी अच्छी अच्छी क्वालिटीज़ हैं वो आप इसमें आप मेंशन कर सकते हो। I hope you get that. अब जी चलते हैं जो लास्ट एंड सब में सिंपल पार्ट है वो है जी थर्ड जो इसका paragraph होगा, उसमें आप क्या लिखेंगे। थर्ड paragraph में आप ये बताएंगे कि क्यों आप क्वालिफाइड हो इस जॉब के लिए और क्यों आप perfect कैंडिडेट हो इस जॉब के लिए। उसके बाद में जी आप करेंगे call to action, यानी कि प्लीज़ आप मुझे कॉल कीजिए या इंटरव्यू के लिए बुलाएं या टेलीफोनिक इंटरव्यू करवाएं। और लास्ट चीज़ आप उनको thank you बोलेंगे कि उन्होंने उनका टाइम निकाल के आपसे ये Resume और आपका Cover Letter पढ़ा। That's it. तो ये कैसे करेंगे जी वो भी मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। ये देखिए, I am certain that my skill set would make me a great candidate for this position as well as a great asset to your company. Please give me a call at the number about to schedule an interview at your convenience. I appreciate your consideration and look forward to hearing from you. I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे सिंपल तरीके से ये Cover Letter लिखते हैं। ये पूरा कुछ ऐसे दिखेगा। तो it's very easy to be frank. आपने क्या करना है जी, आपके स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंगली उसको मेंशन करना है, ठीक है। सो I hope आपको इसमें समझ में आया होगा। अगर नहीं भी आया प्लीज़ कमेंट करो या तो मेरे को मेल कर सकते हो, मैं वहाँ पे भी आपको हेल्प करने का ट्राई करूँगा। और जी अगर आप मुंबई में हैं, जॉब ढूंढ रहे हैं, मुझे इस ईमेल आईडी पे भेज सकते हैं, मैं आपकी हेल्प वहाँ पे भी करना चाहूँगा। अभी तक अगर आप यहाँ पर हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, नए हो इस channel को सब्सक्राइब करो और बन जाइए हमारी फैमिली का पार्ट। और जी मेरा नाम है shoyab Patel, चलिए बाय बाय।